Hello Friends, विसे स्वागा देखने वीडियो में इस वीडियो के अंदर बताने वालों किस तरी कि बोल्ट को enable, disable कर सकते हैं बोल्ट सेटिंग का enable करने से फायदा क्या होता है कि आप देख सकते हैं internet, network speed या पे आपको possible आप बहुत ज्यादा problem case कर रहे है आपका calling voice अगर कोई problem आ रही है मतलब calling से related कोई problem आ रही है तो definitely आपको इसको enable करके रखना चाहिए अगर इस disable रखेंगे तो आपका voice quality अच्छे नहीं होगी और LTE पे connect नहीं होगा तो आपको problem होगा तो LTE को भी आप connect करके रखें यहां से इस वीडियो में यही सब बात करने वाला हूँ इसका कैसे enable कर सकते हैं सुरू से मैं आपको बता रहता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए तो आगे बढ़ने से पहले चैनल को पहली बार आए तो चैनल को like, share and subscribe कर नहीं मत हुरीगा साथ पर गर्टिक उपसन है तो उसे भी क्लिक कर देजिए ताकि आपको latest video का update मिलता रहे है तो चलिए शुरू करते हैं सबसे बहले आपको setting पर जाना है setting पर जाने के बाद आपको इस तरीके का interface दिखेगा तो उसको आपको connection पर क्लिक करना है लेकिन आपको इसको data roaming को enable कर लेना है और साथ में इसको भी enable कर लेना है क्योंकि आप देख लीजिए इन सबसे enable करने से कोई पैसे ने लगता है को चार्ज ने लगता है तो आपको enable कर लेना है और इससे आपको बहतर experience मिलता है आपके phone के साथ यानि incoming outgoing call में साथ ही साथ में internet access करने में आपको problem नहीं होता है तो friends अब बात करते हैं next setting की next setting आपको यहां पे दिखता है network mode और इसमें आपको देख सकते है 2G, 3G और LTE का option दिखता है तो हमेसा इसी पे click करके रहने दे हो सकता है आपको इसी पे click होगा अगर नहीं है तो आप definitely फटा-फट से click कर लिए इससे क्या होगा कि आपकी जो internet speed है वो जो यहां पे आपको देख सकते हैं वो अच्छी खासी देखने को मिल जाता है अब बात करते हैं next setting की next setting आपको access name point मिलता है तो आपको इसको विल्कुल की नहीं अगर internet आपका सही चल रहा है अगर internet में आपको problem आ रहा है network पे problem आ रहा है तो आप एक चीज कर सकते हैं आप simply इस मिचा करके reset to default पे click करके आप अपने problem को fix कर सकते reset करने से क्या होता है कि आपका data बगएर कुछ भूलता तो नहीं है लेकिन आपका जो network है उसका जो problem होती हो वो automatically fix कर देता है ठीक है इसको reset करने से reset हो जाता है विल्कुल company जैसे अपने iPhone लाते हैं वैसा हो जाता है इसका network ठीक है friends तो friends बीटो पसंदे लाइक शेरें सब्सक्राइब को नहीं मत हुले तो आप मुझे definitely comment कर सकते है मैं आप लोगा reply चरूर करूँगा पिलते हैं एक्षपेरिमेंट ने टोपी के साथ तक के लिए नमस्कार और गुडबाए टेक केर